न्यूज़ देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शीरीन। एक खास मौका है और एक खास जगह पर मैं मौजूद हूं। आज मैं स्टूडियो में नहीं, आप इस वक्त मेरे पीछे जो जगह देख रहे हैं ये हिंडन एयरबेस है और यहाँ हम आज इस खास मौके पर कुछ खास मेहमानों के साथ आए हैं जिनसे आज हम आपकी बातचीत कराएंगे, क्योंकि आज महिला दिवस के मौके पर इन होनहार, इन कामयाब और इन बहादुर बेटियों का जिक्र करना बहुत जरूरी है। तो कुछ इसी तरह से खास मौके पर ये होनहार बहादुर बेटियां मेरे साथ हैं जिनसे आज मैं आपको उन्हीं की जुबानी क्या है उनकी कहानी ये सुनाऊंगी। आधी आबादी कहिए या फिर पूरी आबादी की जननी, ये है तो ये संसार है। आज कुछ ऐसे ही सशक्त बेटियों के बीच में हूं और जब इनकी महिला सशक्तिकरण की बात होती है तो इन बहादुर बेटियों का जिक्र करना जरूरी हो जाता है, क्योंकि भारतीय वायुसेना में जो ये दमखम दिखाती हैं, इनकी कहानी आपको जरूर एक मैसेज देगी, प्रेरणा देगी। तो चलिए बिना देर के हम शुरुआत कर लेते हैं। यहाँ पर ये तमाम बेटियां जो कि भारत की बेटियां हैं मेरे साथ मौजूद हैं। मैं शुरुआत नेमत आपके साथ करना चाहूंगी। देखिए, मैं खुद आज बहुत गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ। मैं पहली बार इस तरह से महिलाओं के बीच और ऐसी महिलाओं के बीच जो हमारे महिला सशक्तिकरण का एक जीता जागता, एक उड़ता हुआ उदाहरण है। तो सबसे पहले आप ही से शुरुआत कर लेते हैं। कैसा लगता है जब आप अपने सपनों को जीती हैं और जब आपको देखकर लोग सपने देखते हैं?
बहुत बहुत गर्व महसूस होता है। अ, मैं एक नेविगेटर हूँ Indian Air Force में और मैंने ए एन थर्टी टू और अब मैं डॉर्नियर फ्लाई करती हूँ। तो अ, खुद को भी बहुत अच्छा लगता है कि हम मैं इस ऑर्गेनाइजेशन का एक पार्ट हूँ और अ, मेरे से सीनियर्स जो यहाँ पे बैठे हैं उन उनकी तरफ से बहुत मोटिवेशन भी मिली है और जो अब जूनियर्स भी आ रहे हैं उनके साथ काम करके बहुत बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा, भारतीय वायुसेना की अगर मैं बात करूं तो महिलाएं पहले बहुत ज़्यादा इसमें मौके भी नहीं मिलते थे और इंटरेस्ट भी नहीं दिखाती थी, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। अगर मैं गलत नहीं तो शायद 1994 से कमीशन शुरू हुआ है महिलाओं का वायुसेना में।
मैम 1993 एंड शुरुआत 1993 में हुई थी।
19 वो शुरुआत हुई थी और कमीशन
कमीशन फर्स्ट 1993 में ही हुए थे और आज की डेट में मैम 1994 कमीशन भी यहाँ पे हैं हमारे साथ और uh, हम आज तेरह परसेंट Indian Air Force में आज हमारी इतनी परसेंटेज हो गई है।
यस, और ये बाकी फोर्सेस से शायद ज़्यादा है।
मैम ये मुझे इतना पता नहीं है।
मैम आपसे भी बात करना चाहेंगे हम। अ, जिस तरीके से अ, युविना, युविना आज आपको देश सुनना चाहता है। हम देखिए आज की ही बात क्यों करें, क्यों हम सिर्फ महिला दिवस पर महिलाओं की या बेटियों की बात करें? मैं तो कहती हूँ हर दिन महिलाओं का है और आप भी इससे इत्तेफाक रखेंगी, लेकिन आपको सुनना चाहते हैं आज लोग। क्या है आपकी स्टोरी? कुछ ऐसा, कोई ऐसी स्टोरी आप सुनाना चाहें कि कहाँ से दिमाग में क्लिक किया कि नहीं अब भारतीय सेना का, वायुसेना का हिस्सा बनना है?
एक्चुअली uh, मेरा कोई प्लान नहीं था air force ज्वाइन करने का, लेकिन मैं इंटरनेशनल फुटबॉल प्लेयर हूँ।
अरे वाह, वेरी।
एंड व्हेन आई मेरी थोड़ी तब थोड़ी इंजरी थी and I was already a football referee.
तो मैं actually I am a international football referee also, FIFA referee. I am the first Indian to officiate any World Cup final match अभी। बट uh, तब मैं एक इंडियन टीम की प्लेयर थी, तो थोड़ी इंजरी थी और मैं रेफरिंग भी कर रही थी, तो मैं एक आर्मी यूनिट में गई थी रेफरिंग करने के लिए। तो when I saw the army culture, discipline, I was very much impressed. So I asked them how, because I am coming from a totally civil background, कोई नहीं है फौज में, अभी तक नहीं है, I am the only one. So I asked them कि कैसे ज्वाइन करना है फौज, तो उन्होंने बोला ऐसे ऐसे निकलता है। तो मैंने air force में अप्लाई किया, आर्मी में अप्लाई किया और दोनों में सिलेक्ट हुई और मैंने फिर air force ज्वाइन करने का डिसीजन लिया and I am very happy to join air force.
लेकिन ये टफ रहा, ये डिसीजन आपका या फिर इसमें एंट्री करना, ये टफ रहा?
नहीं, बिल्कुल, like I wanted to achieve something and I have achieved. If I anybody who wants to achieve and they have to achieve, they have to work hard. So difficult रहा नहीं रहा, चैलेंजेस आए नहीं आए, वो कोई मायने नहीं रखता।
ठीक है, विंग कमांडर शैलजा, अब देखिए हम जब बाहर से देखते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है, लगता है कि नहीं यूनिफॉर्म पहनना अपने आप में बहुत गर्व करने की बात होती है, लेकिन जब वहाँ तक पहुँचना हो तो लगता है कि नहीं पहुँच कैसे पाएंगे, वहाँ तक तो जा ही नहीं पाएंगे। तो ये हौसला, ये प्रेरणा कैसे आनी चाहिए, ये हिम्मत कैसे मिलती है?
देखिए, इसको मैं दो हिस्से में इस सवाल का आंसर देना चाहूँगी, पहले और अब। पहले जब हम सोचते थे कि अब हम कैसे कोई डिफेंस सर्विसेज या कैसे कोई ज्वाइन करें, तो इतनी नॉलेज नहीं थी। नॉलेज जो थी वो आती थी सिर्फ आपको प्रिंट मीडिया के थ्रू, because newspapers में उसके आर्टिकल्स आते, न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट आती थी जब वो ज्वाइन करते थे, या आपके घर में कोई डिफेंस सर्विसेज में रहा हो तब आपको पता चलता था। आज की डेट में अवेयरनेस जो air force ने देनी शुरू की है मीडिया के माध्यम से, we have lots of campaigns also, campus उसमें हमारे एग्ज़ाम्स होते हैं, तो ये जो अवेयरनेस है ये हम में, आप में, हम सब उसको अवेयर करा रहे हैं।
शक्ति जी, मैम आपको तो मैंने पहले भी कई सुना है कई बार, लेकिन आज मैं खुद आपसे बात कर रही हूँ। अब महिलाएं कभी हवा में उड़ेंगी, फाइटर प्लेट प्लेन उड़ाएंगी, मतलब ये सिर्फ हम सोच ही सकते थे, ऐसा लगता था कि मुमकिन होता भी होगा क्या, लेकिन जब आप लोगों के बीच आओ तो एहसास होता है कि नहीं, आप लोगों ने किया और आपसे प्रेरणा लेकर और भी बेटियां कर सकती हैं।
चैलेंजेस हर जगह होते हैं, चैलेंजेस को पार पाना, उनके पार हो जाना, ये हमारी ट्रेनिंग हमें सिखाती है। I used to see first woman police officer, police IPS officer of Madhya Pradesh cadre, that was Miss Asha Gopal. I take her name always.
She was the role model. As she was there and I used to see her, I said I want to wear the uniform. मुझे यूनिफॉर्म पहननी है। उस वक्त सिर्फ खाकी वर्दी का ऑप्शन था। ये मेरी खुशनसीबी है कि जब मेरा कॉलेज कंप्लीट हुआ और उस वक्त में हमारी भारतीय वायुसेना में एंट्री आ गई, और ये उससे भी ज़्यादा अच्छा था कि मैं पुलिस में जाती, उससे अच्छा था कि मैं इसमें आई हूँ भारतीय वायुसेना में। और इस सपने को मैं साकार कर पाई, इसके लिए मेहनत हर कदम कदम पर की, हर कदम कदम पे आज भी करते आ रहे हैं, आगे भी लोगों को बताते हैं। ऐसे शैलजा ने बोला कि सपने ज़रूर देखो, अवेयरनेस, एक इन्फॉर्मेशन अवेयरनेस जो आई है, इन्फॉर्मेशन एक्सप्लोजन जो हुआ है, इतना सारा जो मीडिया आया है बीच में, उसने हमारी बड़ी मदद की है कि हम गांव-गांव तक, छोटे-छोटे कस्बों तक पहुंच पाए हैं जहां लोगों को पता है। और हमारे इंडक्शन में ये चीज़ आजकल बहुत साफ सुथरी दिखती है।
आप लेकिन आपने कहा कि मैंने ये डिसीजन खुद से लिया और हट कर लिया, तो आज आपको क्या लगता है आज जहां पर आप हैं?
बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा खुशी लग, खुशी होती है। और जैसा कि आपने मेरा नाम लिया, मेरा नाम शक्ति मेरे फादर ने रखा था।
अरे वाह।
पहले कुछ और नाम था मेरा जिसको उन्होंने बदल दिया बिकॉज मेरी हरकतें जो थीं वो उस नाम से मैच नहीं करती थी। तो मैं शुरू से ही थोड़ा जोश टाइप रही हूँ, तो उन्होंने कहा शक्ति। एंड समहाउ जब आप बार बार अपना नाम ऐसा सुनते हो तो वो भी शायद आप पे बहुत फ़र्क डालता है। आप डिसीजन लेते हो, आप उसकी तरफ फिर मेहनत करते हो और आपको लगता है जब चार लोग बोलते हैं कि नहीं तुम तो बिल्कुल ऐसा कर सकती हो, तो अपना भी खुद पे भरोसा बढ़ता है कि हम ये कर सकते हैं।
स्क्वाड्रन लीडर भी हमारे साथ हैं, कविता प्रभु। आ, आपकी मतलब आप लोगों की जो सबसे ज़्यादा मुझे जो चीज़ अट्रैक्ट कर रही है वो आपकी यूनिफॉर्म। <laughs> आपको भी वही करती होगी मुझे लगता है, देख के गर्व महसूस होता होगा।
यही रीज़न था, one of the reasons why I joined Air Force, the blue uniform.
कोई स्टोरी ऐसी?
मेरा एक्चुअली बचपन से सपना रहा है, फिफ्थ सिक्स क्लास में मैंने डिसाइड किया था कि मुझे एयरफोर्स ज्वाइन करना है और पायलट बनना है मेनली, बट एयरफोर्स में पायलट बनना है ये था। और उसके बाद मैंने मेहनत करी, काफ़ी चीज़ें पढ़ी और एनसीसी भी ज्वाइन किया, एयरविंग, जिसमें थोड़ा फ्लाइंग का एक्सपीरियंस भी था मेरा। और उसके बाद then I joined Air Force after that and it's दस साल हो गए। और
मैंने जैसे बताया यूनिफॉर्म मुझे हमेशा से अट्रैक्ट अपनी तरफ करती है, लेकिन अब सवाल थे कि महिला होने के नाते वहां तक आप पहुंच पाओगे या नहीं, या फिर वो काम कर पाओगे या नहीं जो हमेशा एक फ़र्क एक पुरुष और एक महिला के दौरान रहा, तो आपने महसूस किया पिछले दस सालों में?
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जैसे पहले भी किसी ने बोला कि मशीन को पता नहीं आप औरत हो कि मर्द हो, जो उसको सही कर रहा है, जो उसको चला रहा है, जो भी कर रहा है, कोई भी मशीन हो। और वैसे ही फौज में भी मुझे कभी ऐसे एक्सपीरियंस नहीं हुआ है कि तुम लड़की हो तो तुम कर नहीं पाओगी, ये लड़का कर लेगा, ऐसे बिल्कुल नहीं है डिस्क्रिमिनेशन।
ये वक्त जिस वक्त में हम आज देख रहे हैं कि महिलाएं रफाल तक उड़ा रही हैं, महिलाएं देश का बजट पेश कर रही हैं, तो आज हम उस मुकाम तक पहुंच रहे हैं या फिर वहां तक पहुंचने के काबिल हमने खुद को बनाया है जो सपना शायद सालों पहले कभी देखा गया था।
इस बात पे मैं ये कहना चाहूँगी, हम जब छोटे से थे हम एक कविता पढ़ते थे, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अट्ठारह सौ सत्तावन में first war of independence was fought and Rani Lakshmibai थी। She was also the lady and the women of India only. And since that time, and as ma'am said, ma'am has already surpassed almost 27 years of service in Indian Air Force. We are at such a juncture, this thing of empowerment is a thing of past. Now we are empowered. अब हमारे पास दो ऑप्शन है सिर्फ। One, the realization on our part that we have to realize we are empowered. All the ladies across the India, first they have to accept right from their birth till date, whatever job, whatever role they are playing, that is a beautiful role, and they have to realize we are empowered, and our counterparts has to accept that gracefully and respectfully.
जो आपने बात कही है ना, ये बहुत सारी लड़कियों के मन तक ज़रूर आती होगी, लेकिन शायद ऐसी भी है उनके ज़ुबान तक नहीं आती होगी, तो उनके लिए कुछ कहना चाहेंगे आप?
We all people in blue uniform and officers sitting out here, we just aim to touch the sky with glory. I would just say, just go for your dream, make your passion your profession, and all the families to just support.
हम्म। लेकिन परिवार का सपोर्ट तो मुझे लगता है आप में से ज़्यादातर लोगों को रहा ही होगा, परिवार की तरफ से तो सपोर्ट मिलता ही है, है ना?
हमेशा, we were lucky enough.
क्योंकि अब हम देख रहे हैं कि बेटियों को बढ़ाने का काम परिवार से ही शुरू हो जाता है, जो पहले नहीं हुआ करता था। ठीक है, आ, हमारे साथ जीनू भी हैं, फ्लाइट लेफ्टिनेंट जीनू, आप डॉक्टर भी हैं।
Yes, I'm a doctor.
अच्छा, मेरे मन में भी एक सवाल आता था और बहुतों के मन में होगा कि आप डॉक्टर हैं और आप आज यूनिफॉर्म पहनकर यहाँ बैठी हैं, आपका रोल मुझे बताइएगा प्लीज, आपकी भूमिका क्या है?
So it's a double pleasure, right? <laughs> So, uh, yes, मैं uh, MBBS मैंने बाहर से किया। उसके बाद I did my PG from a Air Force hospital and वो मेरी प्रेरणा थी।
Okay.
So that was my motivation, seeing officers in blue जो लाइफ्स भी सेव कर रहे हैं and they are serving the country also. There's definitely no other pleasure more than that.
और शायद आप जब किसी इस तरह का कोई ट्रीटमेंट आप कर रही होंगी तो मुझे लगता है वो एक एहसास ही अलग होता होगा। कोई ऐसा आपका एक्सपीरियंस रहा है कभी?
एक्सपीरियंस तो बहुत रहे हैं,
कोई भी अगर आप शेयर करना चाहें।
लाइफ सेविंग इंसिडेंट्स तो बहुत रहे हैं। व्हेन इमरजेंसीज आते हैं, we all as a team, it's not just the doctor, उसमें मेडिकल असिस्टेंट होते हैं, एंबुलेंस ड्राइवर्स होते हैं, जिसमें हम रजिस्ट्रेशन करते हैं, इमरजेंसी केसेस आते हैं, रजिस्ट्रेशन करके हम तुरंत शिफ्ट करते हैं to the hospital and then during that time we have to keep the life intact.
और फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोना हमारे साथ हैं। मोना, आप तो प्लेन उड़ाती हैं, आप तो हवा में होती हैं, तो वो एहसास कैसा होता है जब हवा में उड़कर और देश का नाम रोशन करने की बात आती है?
देखिए, एहसास बहुत अच्छा होता है। हमारे कंधों पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी रखी गई है, जो कि देश की रक्षा करने की, हम उसे पूरी तरीके से निभाने की कोशिश करते हैं। और उस वक्त दिमाग में और कुछ नहीं चलता, बस मेरा मिशन क्या है, उसको कैसे पूरा करना है, बस यही होता है।
अच्छा, हम महिलाएँ रफाल तक उड़ा रही हैं। अब जब 15 अगस्त या 26 जनवरी की बात होती है तो वहाँ पर हम सैल्यूट करते हैं महिलाओं को, तो ये अपने आप में बहुत खास होता है। लेकिन ये ज़िम्मेदारी जब आपके कंधों पर होती है तो आपको लगता है कि एक महिला होने के नाते या फिर किसी एक ऐसे बैकग्राउंड से आने के नाते ये थोड़ा सा टफ हो जाता है, चुनौती ज़्यादा हो जाती है महिलाओं के लिए?
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता कि महिला, जी, ये सिर्फ एक परसेप्शन है।
ये गलत परसेप्शन है, राइट?
महिला होना ना होने से इस बात पे कोई असर नहीं होता। uh, एक, एक मेल काउंटर पार्ट को भी वही डिफ़िकल्टीज होती हैं, वही रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उसको दी जाती हैं जो कि एक महिला ऑफिसर को दी जाती हैं।
अच्छा मोना, बताइए थोड़ा अपने बारे में। अभी आप मतलब कौन-कौन से आप जो फ्लाइट जेट्स हैं वो उड़ा चुकी हैं, या क्या आप सोच रही हैं कि आगे आपको क्या करना है, कौन सा फाइटर प्लेन आपको उड़ाना है?
जी, देखिए, as a part of training मैंने Pilatus P C seven, Kiran, Hawk उड़ाया है। उसके बाद में uh, मैं हॉक पे ही पोस्टिंग लेके I achieve day ops on Hawk. Thereafter मेरी पोस्टिंग बाइसेंस पे आई और अभी मैं बाइसेंस पे अपना सिलेबस कर रही हूँ फॉर डे ऑप्स। एंड कोई भी जहाज़ बहुत अच्छा या कोई भी जहाज़ बुरा नहीं है, हर जहाज़ की अपनी कैपेबिलिटी है। एंड गिवन अ चॉइस मैं सारे जहाज़ उड़ाना चाहूँगी।
आ, शक्ति मैम, आपसे मैं पूछना चाहती हूँ क्योंकि आप बेहतर बता पाएंगी। हम महिलाओं की बात करते हैं और आप, आप मतलब एक माँ की भूमिका, एक बहन की भूमिका, एक बेटी की भूमिका और अब एक ऑफिसर की भूमिका, तो ये अलग-अलग भूमिकाओं को इस तरह से निभाना भी थोड़ा अलग होता होगा, थोड़ी चुनौतियां आप लोगों के लिए ज़्यादा होती होंगी।
इस बात को मैं डिनाई नहीं करूँगी, बिल्कुल चुनौतियाँ हर एक की ज़िंदगी में होती हैं। जब तक आपने फ़ौज नहीं ज्वाइन करी है तो आपका एक सिस्टम है जिसमें थोड़ा सा आ, काम के प्रति आ, थोड़ा रिलैक्स कर सकते हैं आप। पर एक बारी अगर आप फ़ौज में आए हैं, वायुसेना में आ, शामिल हो गए हैं, तो जो काम का समय है, जो मिशन है, जो काम जो भी दिया जाता है, वो उस टारगेट के साथ में आपको काम करना होता है। But at the same time you can't deny your responsibility at home. बेटा है मेरा, आ, अभी 24 साल का हो गया है, पर वो ऑब्वियसली पैदा 24 का तो नहीं हुआ। सो <laughs> so, उसके साथ में वो जब बहुत छोटा था तब कारगिल का, I remember Kargil का तब उस वक्त में ऑपरेशन हुआ था। Early morning around midnight there was a recall और वो बहुत छोटा था, तो I had to call the support system जिसमें कि हमारे कोलीग्स, उनकी फैमिलीज़ वो भी पिच इन करते हैं, वो हमारी एक्सटेंडेड फैमिलीज़ होती हैं।
आ, कविता, जाते जाते आपने मुझे, मुझे याद आ गया, आपने कहा था आप सिंगर भी हैं, तो बिना आपको कुछ सुनाए मैं यहाँ से जाने तो नहीं दूंगी। <laughs>
तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। खेतों में लहरावा, ना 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 ना, बस इतनी है दिल की आरज़ू।
Thank you so much.
इतना ही।
अच्छा, और कोई कोई कविता सुनाना चाहिए या कुछ भी, मतलब क्योंकि आप लोगों को इस अवतार में हम देख नहीं पाते ना, और हमारे दर्शक भी नहीं देख पाते, तो देखेंगे तो आप यकीन मानिए कि उनके लिए बहुत नया होगा।
Thank you so much.
मैम, आप कुछ कहना चाहें या आप में से कोई भी?
नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा, मेरी आवाज ही पहचान है, गर याद रहे। इसमें आवाज़ को आप वर्दी से रिप्लेस कर दीजिए, हमारी वर्दी ही हमारी पहचान है।
मैं तो आपकी उड़ान से करूंगी। <laughs> और कोई? तो देखिए, ये हमारे देश की बेटियां थी जिनके साथ आज हमने जब बात की तो यकीन मानिए जितना अच्छा मुझे महसूस हो रहा होगा, मैं पूरे उम्मीद के साथ कह सकती हूँ कि आप भी इन्हें सुनकर, इनकी स्टोरीज को सुनकर, इनकी लाइफस्टाइल को जानकर उतना ही अच्छा और गौरवान्वित महसूस कर रहे होंगे। तो Zee News पर आज फिलहाल इस खास मौके पर, इस खास जगह से इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.